नमस्कार। पाकिस्तान के मीडिया में खबर आई थी कि पाकिस्तान ने जो 1.45 1.5 बिलियन Dollars का जो कॉन्ट्रैक्ट किया था टर्की से हेलीकॉप्टर्स का, ATA के हेलीकॉप्टर्स जो कि 2018 में खरीदे थे, 30 हेलीकॉप्टर्स खरीदने थे, 30 हेलीकॉप्टर आने थे, वो डील कैंसिल कर दिए। आज DG ISPR यानी कि Pakistani army के स्पोक्स पर्सन, उन्होंने इस डील को इस बोला कि ये डील चल रही है और इन खबरों को डिनाई कर दिया। दो खबर, दोनों अलग-अलग खबर, एक दिन पहले एक खबर, बाद में एक खबर। ये उल्टी खबरें और ये उल्टा गेम हो कैसे रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि ये जो खबरें आती हैं, कल वाली खबर भी DG ISPR को कोट करके ही आई थी। आज DG ISPR ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बोला कि नहीं नहीं हमारा चल रहा है। कल ये बोला था कि DG ISPR के पास से हमारे सोर्सेज बता रहे हैं कि DG ISPR ने बोला है we have moved on. अब होता क्या है, ये खबर प्लांट करने का तरीका होता है। <clears throat> DG ISPR हैं या Pakistani army के स्पोक्स पर्सन हैं, अगर वो सोर्सेस कोट करता है, कोई भी न्यूज़ एजेंसी अगर सोर्सेस कोट कर रही है तो सोर्सेस का मतलब जनरली ये नहीं होता, 90% सोर्सेस का मतलब ये होता है कि वो आदमी खुद बोल रहा है या उसके करीबी आदमी बोल रहे हैं, लेकिन वो आदमी खुद मना कर देता है कि जी अभी मेरा नाम मत लेना, अभी हम ऑफिशियली इस खबर को नहीं प्लांट कर रहे, अभी हम ऑफिशियली नहीं बता रहे। तो बोला जाता है सोर्सेज। अब सोर्सेज में तो हर आदमी आ जाता है, चपरासी से लेकर प्रधानमंत्री तक सारे आ जाते हैं, राइट। सोर्सेज में क्योंकि आप नाम नहीं लेते, इसलिए कोई आदमी DG ISPR को कोट कर दे, वो भी पाकिस्तान में जर्नलिस्ट, वो बच जाए, ऐसा हो सकता है। इंडिया में भी ऐसा होता है कि हाँ आप सोर्सेज यूज़ करते हैं, लेकिन हाईली प्लेस सोर्सेज हों या सोर्सेज हों, जो भी वर्ड यूज़ किया जाता है उसमें जब भी कभी मीडिया ऐसे नाम लेता है तो कोई एक आदमी मिनिस्टर लेवल का या सेक्रेटरी लेवल का ज़रूर इन्वॉल्व होता है जिसके पास से खबर आई होती है। हालांकि वो मना कर देते हैं कि हमारे पास से ऐसी, मतलब आप हमारा नाम अभी मत लीजिएगा क्योंकि अभी ऑफिशियल डिसीजन नहीं हुआ है, हम लोगों ने पीछे डिसीजन ले लिया है, कल परसों में या एक दो दिन में, आधे घंटे में, एक घंटे में हम इस डिसीजन को फाइनल कर देंगे, उसके बाद मेरा नाम ले सकते हैं आप। ये मंत्री भी होते हैं कई बार, ये सेक्रेटरी भी होते हैं, ये स्पोक्स पर्सन भी होते हैं। <clears throat> कुछ ऐसा ही गेम पाकिस्तान के इशू में हुआ। DG ISPR की तरफ से जो खबर कल प्लांट की गई थी वो की गई थी, दिख रहा है साफ, बहुत सारी वेबसाइट्स ने कोट किया। आज DG ISPR ने इस पे भी बोला कि वेबसाइट्स ने ये मेरे को कोट किया है, लेकिन <coughs> we have not moved on, वो हमारा चल रहा है अब भी और हम उनसे लेंगे, हम हेलीकॉप्टर लेंगे। ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए हुआ कि ये जो 1.5 बिलियन Dollar की डील थी, इस डील को लेकर प्रेशराइज करने की, टर्की गवर्नमेंट को प्रेशराइज करने की टैक्टिक यूज हुई है।
कैसे टैक्टिक हुई है और क्यों हुई है? इन्होंने इसके साथ ये बोला कि हम हम चाइना के हेलीकॉप्टर्स खरीदेंगे जेड टेन एम ई ये भी ये भी आ गया और अपग्रेडेड वर्जन लेंगे। मतलब हम लोग टर्की से नहीं ले रहे, अब चाइना से, लेकिन लेकिन वो जो चाइना का जो हेलीकॉप्टर है उसके इंजन में इश्यूज हैं। इनफैक्ट ये डील, ये जो टर्की से खरीदे जा रहे हैं, ये भी डिले हो रहे हैं। The reason being कि टर्की ने एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीद लिए रशिया से, अमेरिका नाराज़ हो गया, अमेरिका ने एम्बार्गो लगा दिया इस इस हेलीकॉप्टर के इंजन पे, राइट। साथ में इस हेलीकॉप्टर के जो इंजन है इसमें आ, कुछ एक कंपोनेंट्स दूसरे के दूसरे कंट्रीज़ के भी लगते हैं जहाँ पे भी प्रॉब्लम आनी थी, तो ये डिले हो रही थी, इसमें कोई शक नहीं। और टर्की का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो जो था वो डिले होता जा रहा था डिलीवरी। तो टर्की अपना 1.5 1.5 बिलियन Dollars के कॉन्ट्रैक्ट बचाने के फिराक में रहेगा। हालांकि इंडिया ने भी एक ड्रोन का कॉन्ट्रैक्ट दिया है टर्की को और टर्की दोनों कॉन्ट्रैक्ट्स बचाएगा। जब से इंडिया के ड्रोन का कॉन्ट्रैक्ट टर्की को मिला है तब से टर्की ने कश्मीर पर बोलना बंद कर दिया। अब टर्की, पाकिस्तान को ये लगा कि टर्की तुर्की जो है वो हमारे फेवर में नहीं बोलता दिख रहा, हमसे अलग होता दिख रहा है। और कुछ डील्स पहले भी गई थी, कुछ नेवी की डील्स भी गई थी टर्की को पाकिस्तान से, तो टर्की बेसिकली फेवर में था क्योंकि पैसा आ रहा था, पूरा गेम Dollar का है। इंडिया ने भी Dollar का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया तो अब टर्की न्यूट्रलिटी मेंटेन करने लगा कि भाई हम उनके खिलाफ कैसे बोले, उनसे भी तो हमें Dollar मिल रहा है। तो ये प्रेशर करने के लिए कि आप कश्मीर के फेवर में भले ही ना बोलें लेकिन हमारे फेवर में तो रहें, इसलिए ये खबर प्लांट की जाती है, ऐसी खबरें प्लांट की जाती हैं कि हमारे फेवर में तो रहिए, आपको हम कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं। तो टर्की ने बोला होगा हाँ आपके फेवर में रहेंगे हम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्ट कंटिन्यू करे। और दूसरी चीज़ कि ये कॉन्ट्रैक्ट अगर विड्रॉ किया जाता तो प्रॉब्लम आती। अब वो चाइना, अब, अब वो टर्की जो है वो कश्मीर के फेवर में नहीं देगा, कश्मीर के फेवर में वो नहीं देगा स्टेटमेंट, ये पक्का है, क्योंकि उसके पास एक ड्रोन का कॉन्ट्रैक्ट है, उसको हम और भी कॉन्ट्रैक्ट्स दे सकते हैं, उसे पता है। और उसे पता है कि पाकिस्तान बीस तीस दे देगा, इंडिया बल्क में देता है और कई कॉन्ट्रैक्ट्स देगा, ठीक है, तो हम इंडिया से पंगा क्यों लें। तो वो बेसिकली एक एक प्रेशर टैक्टिक होती है, वो प्रेशर टैक्टिक अपनाई गई। साथ में टर्की से भी प्रेशर पड़ा होगा पाकिस्तान पे कि आपके साथ कोई है नहीं, आप अकेले खड़े हैं, आपके साथ सिर्फ एक चाइना है, हमारा सपोर्ट था क्योंकि हमें इंडिया से कॉन्ट्रैक्ट मिल गया इसलिए हम कश्मीर कश्मीर चेक नहीं सकते, ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाएगा। ड्रोन तो पचास कंट्रीज बेच रहे हैं, ये ड्रोन वो अमेरिका से खरीद लेगा, नहीं खरीदना चाहता और दूसरे से, उसके पास रशिया है और दूसरे कंट्रीज हैं, वहाँ से खरीद लेगा। हमसे खरीद रहा है, इसका मतलब हमें कुछ वो करना है भाई, हमें दिखाना भी है कि नहीं हम आपके खिलाफ नहीं है, एक फ्रेंडली कंट्री से ही तो कोई खरीदेगा ना। तो हम कश्मीर कश्मीर नहीं चीख सकते, लेकिन ये बात याद रखना कि आप आप अकेले पड़ जाओगे अगर हम साइड हुए तो। ये हो सकता है ये धमकी भी आई हो। तो दोनों तरफ से, दोनों पार्टीज की तरफ से कुछ कुछ स्टैंड में तब्दीली आई होगी, कुछ चेंज आया होगा, तब 24 घंटे में स्टैंड चेंज हुआ। ये खबरें छप रही थी, नो डाउट डिनायल एक ट्वीट में आ सकता था। 24 घंटे क्यों लिए गए, और 24 घंटे से ज़्यादा इनफैक्ट कल अगर छपी है तो ये खबर परसों की होगी, कल छपी है तो आज डिनायल आया है, 24 घंटे लगे। और इस 24 घंटे में टर्की ने भी पढ़ी होगी, टर्किश एम्बेसी ने पढ़ी होगी, टर्की के उस कंपनी ने पढ़ी होगी, सब ने पढ़ी होगी ये खबर। और पढ़ने के बाद उन्होंने अपने कंट्री से टेकअप किया होगा कि ये छपा है देख लो। तो वो कंट्री से वहाँ से पाकिस्तान बात की गई हो कि भाई ये क्या चाह, ये क्या कहानी है, आप इसे कैंसिल कर रहे हो क्या, ऐसे खबरें तो पहले भी आ रही थी कि आप कैंसिल करने जा रहे हैं। तो वो उसको डिनाई किया गया या फिर बीच में तनातनी चली, लेकिन in the end deal still continues और वो कंटिन्यू करती है। तो अब दोनों कंट्रीज़ का हमें रवैया थोड़ा चेंज मिलेगा। क्यों चेंज मिलेगा? एक, पाकिस्तान टर्की से अब उम्मीद करेगा कि हमारे फेवर में रहे, और टर्की पाकिस्तान से ये उम्मीद करेगा कि हमें आप ज़्यादा प्रेशर मत कीजिए, हम कश्मीर पर नहीं बोल पाएंगे अब, क्योंकि हमारे पास भी इंडिया से Dollar आ रहा है। आप आप तो खुद एक एक Dollar दो दो Dollar मांगते फिर रहे हो। इंडिया की इकोनॉमी नौ परसेंट पर राइज कर रही है, आज ही की फिगर्स हैं। तो अगर इंडिया की इकोनॉमी नौ परसेंट पर राइज कर रही है और इंडिया के पास कैश रिच इकोनॉमी है, वन थाउजेंड बिलियन Dollars के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है, तो वो मुझे पाँच बिलियन Dollar का तो बड़े आराम से कॉन्ट्रैक्ट दे देगा, आपका डेढ़ का है, तो मैं आपको कैसे सपोर्ट कर दूं? मेरी इकोनॉमी टूट रही है, मेरा लीरा गिरता जा रहा है, मेरे पास सिचुएशन मेरी बहुत ख़राब है, आपको भी पता है, आपके पास खुद पैसा नहीं, तो मैं कहाँ से ले लूँ? तो ये दोनों तरफ से रहा होगा। और हो सकता है कि टर्की ने ही ज़्यादा प्रेशर डाला हो पाकिस्तान पे, ठीक है ले लो यार, तुम्हें किसी से लेना है, ये डेढ़ बिलियन Dollar का कॉन्ट्रैक्ट तो इंडिया मुझे एक मिनट में दे देगा, कोई बड़ा काम है क्या? तो ये भी बोला गया होगा। तो ये तनातनी के बाद डील तो वापस आ गई, लेकिन अभी हमें एक महीना दो महीने में पता लगेगा कि फ्यूचर रिलेशंस कैसे चल रहे हैं। अगर टर्की कश्मीर पे कोई स्टेटमेंट नहीं देता और प्रो इंडिया स्टैंड दिखाता है, इसका मतलब उसने पाकिस्तान को हड़का के बताया है कि ठीक है आप चले जाइए, आप चाइना से ही ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम बता देंगे। लेकिन एक खबर बड़ी इंपॉर्टेंट थी, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर की। इसमें परफेक्ट एनालिसिस थोड़े टाइम बाद ही आ पाएगी जब दोनों कंट्रीज़ का स्टैंड दिखेगा, दोनों कंट्रीज इंटरनेशनल लेवल पे कैसे बात कर रहे हैं, कैसे क्या गेम खेल रहे हैं। लेकिन अभी अभी एक एनालिसिस ये है कि कहीं तनातनी है और वो तनातनी हमें सतह पर दिख गई, इससे पहले भी रही होगी, ये जब सतह पे आती है, मीडिया लेवल पे आती है तनातनी, उससे पहले डिप्लोमेटिक लेवल पे तनातनी होती है। डिप्लोमेटिक लेवल पे इन्होंने बोला भाई आप तो कश्मीरी नहीं बोल रहे हो, उन्होंने बोला होगा कि यार हम तो कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं उनसे, हम क्यों बोलें, कश्मीर हमारा है क्या, कश्मीर तो तुम क्लेम कर रहे हो, तुम क्लेम कर रहे हो तो अपनी लड़ाई खुद लड़ो। ये सारी बातें हुई हुई होंगी। उसके बाद जब सिचुएशन बाहर गई होगी हाथ से, तब ये मीडिया पे पहुंचती है कहानी। तो कई महीने का डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव रहा होगा, उसके बाद बात हुई होगी। ऐसे ही कुछ नहीं आता और ऐसे ही कोई भी वेबसाइट या ऐसे ही कोई भी न्यूज़पेपर खबर नहीं छाप सकता कि एक कंट्री, फ्रेंडली कंट्री जो कि टर्की से, जो कि हमारे लिए कश्मीर यूएन में बोल के आया, उससे हम कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर रहे हैं। ऐसे ही कोई नहीं छाप सकता। ये सारे वो लोग होते हैं जो कि जिनसे ज़बरदस्ती ऐसी खबरें प्लांट करके छपवाई जाती हैं। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।